तो ग्लोबलादेशन इस एक्चली दुनिया जो है तो अब इन आइधा इन इंटरिक्नेक्टेट और इंटरडेपेड़न चुनाचे अर्दूसरी मादे अम यह भी कह सकते हैं के ग्लोबलादेशन is a process, there is a free flow of people, products and ideas and culture and things like that. इसका मताभी है कि there are no barriers actually, चलाज़े जो globalization है इसके कुछ लोग हक में हैं और उनको कहते है hyper globalist और उनको कहते हैं कि globalization is a good process और hyper globalist जो हैं इनमें शामिल है liberals और इसी तरह से जो लोग globalization के खिलाफ हैं और वो समझते हैं कि इसके negative impacts हैं तो उनके अंदर वैसे तो लोग शामिल है realist भी हैं और उसमें शामिल है नियो मार्कसिस्ट लेकिन इन कौं कह सकते हैं skeptics इसका मतलब क्या हुआ कि skeptics जो हैं उनमें realist भी शामिल हैं और उनमें नियो मार्कसिस्ट भी शामिल हैं तो दे नोट favor globalization और जो globalization का process से लाजिम आता है कि जब आप उसके हक में बात करेंगे तो आप यह कहेंगे globalization की वज़ा से economy को फाइदा हुआ है इसके cultural benefits हैं इसके social benefits हैं इसके political benefits